सब्सक्राइब करें pk bikes चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Next level. Next level.
This video is brought you by Motorcycle Plaza. Check description for more information.
अस्सलामुअलैकुम beautiful friends, my name is Arslan Ahmed and you are watching PK Bikes. तो फ्रेंड्स, आज जिस बाइक का आपके लिए रिव्यू लेकर आया हूँ यह है यूनाइटेड का US 100 2022 मॉडल है ये, जिसमें देखने से तो आपको कोई बेसिक चेंजेस नज़र नहीं आएंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा चेंजेस आपको इसके स्टिकर्स में नज़र आएंगे। उसके अलावा आपको ये बताता चलूँ कि इस बाइक मतलब पहले हम 100 सीसी बाइक से मैंने रिव्यू तो किए हैं, लेकिन वो फुल रिव्यू नहीं थे। आज ही आपके लिए फुल रिव्यू लेकर आया हूँ, एक एक चीज़ की हम बात करेंगे और क्या चेंजिंग इस बाइक में आई है 2022 मॉडल को लेकर, इस बारे में भी हम सबसे ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको लिए चलते हैं इसके स्टिकर्स की तरफ, जिसमें हर कंपनी जो भी पाकिस्तान में बाइक्स की कंपनी है वो सबसे ज़्यादा ध्यान देती है स्टिकर्स पर, क्योंकि स्टिकर्स की वजह से ही तो नया मॉडल यहाँ पर पाकिस्तान में launch कर दिया जाता है। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर इसकी लाइट की बात करें तो काफ़ी बड़ा हेलोजन बल्ब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। अगर मैं आपको क्लोज़ करके दिखाऊं और मैं अभी लाइट चलाकर भी आपको एक चीज़ क्लियर करके दिखाता हूं कि इस बाइक का अगर नॉर्मल बाइक से सॉरी इस बल्ब का अगर नॉर्मल साइज़ से बात करें तो ये एक अच्छा बड़ा बल्ब है जिसकी ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा तेज़ होने वाली है। उसके अलावा खुदा ना ख्वास्ता अगर ये ख़राब हो जाता है तो मार्केट से ये मिल जाता है ईजिली या नहीं मिलता, ये आप मुझे नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि नॉर्मल बल्ब तो ईजिली मिल जाते हैं। इंडिकेटर्स की बात कर लें तो यहाँ पर इंडिकेटर्स जो है अच्छी क्वालिटी की, इनकी शाइन काफ़ी अच्छा है और ये वही 70 के बाइक्स सॉरी honda के बाइक्स जितने भी हैं वहाँ पर आपको जो इंडिकेटर्स देखने के लिए मिलते हैं सेम वही शेप है, यानी कि ये मार्केट में आपको अच्छे वाले भी मिल जाएंगे, नॉर्मल भी मिल जाएंगे। कुछ कंपनीज़ हैं जो अच्छे वाले बनाती हैं, अच्छे वाले लेकर लगाने तो उनकी ब्राइटनेस ज़रा ईजी होती है, क्योंकि हमने अगर मुड़ना होता है तो इंडिकेटर्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ आता है उसमें। अब फ्रंट टायर की बात कर लें तो यहाँ पर प्लास्टिक का रेड शाइनी कलर का आपको मड गार्ड मिल जाता है। उसके साथ साथ फ्रंट टायर की ग्रिप वगैरह भी आप देख सकते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं इसके फ्रंट टायर की। आपको बताते चलो इस बाइक में हमें जो फ्रंट टायर का साइज़ मिल जाता है वो है 2.50 का इसका फ्रंट टायर मिल जाता है। 18 इंचेस के यहाँ पर हमें स्पोक्स रिम्स मिल जाते हैं। उसके साथ साथ अगर ब्रेकिंग सिस्टम की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक्स की ऑप्शन मिलती है। उसके साथ अगर यहाँ पर मैं आपको क्लोज़ करके दिखाऊँ तो जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है मुझे कदरे बेहतर लग रही है, जो कि इसका 70 सीसी 2022 मॉडल था, उसमें मुझे इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं लगी थी, हब की क्वालिटी की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी बात कर लेते हैं इसकी स्पोक्स की क्वालिटी, वो भी आपको क्लोज करके दिखाता हूँ, क्योंकि जैसा कि हर बाइक में फ्रंट पर अगर स्पोक्स की बात की जाए तो वो थोड़े से पतले होते हैं, अगर रेयर के स्पोक्स की बात की जाए, रेयर टायर की, तो वहाँ पर आपको स्पोक्स थोड़े से मोटे देखने के लिए मिलते हैं। और अगर टायर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको पैंथर का टायर देखने के लिए मिलता है। पैंथर की जो क्वालिटी है टायर्स की वो सर्विस से ज़रा बेहतर है, दूसरे नंबर पर सर्विस के टायर्स आते हैं। उसके अलावा रेयर टायर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको 2.75 का आपको यहाँ पर रेयर टायर देखने के लिए मिलता है। उसके साथ साथ 18 इंचेस के यहाँ पर भी आपको स्पोक्स रिम्स देखने के लिए मिलते हैं। ब्रेकिंग सिस्टम की बात कर लें तो रेयर पर भी आपको ड्रम ब्रेक्स मिलती है। हब की क्वालिटी और स्पोक्स की क्वालिटी की बात करें तो फ्रंट टायर से थोड़ी सी बेहतर लगाई जाती है, क्योंकि रेयर टायर में आपकी जो सारा सिस्टम है बाइक को जो चलाने का, क्योंकि यहाँ पर ही आपकी चेन एंड गरारी और सारा कुछ सिस्टम लगा होता है, और अगर कोई पीछे बंदा बैठ जाए तो ज़्यादातर जो चीज़ें होती हैं, जो ज़्यादा जो वेट जिस चीज़ पर आता है तो वो आपका रेयर टायर होता है। इसके अलावा रेयर सस्पेंशन की बात करें तो इसको आप हार्ड एंड सॉफ्ट करने की ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, मैंने आपको दिखाई। मीटर की बात करें तो मीटर में काफ़ी डिफरेंट कलर आपको देखने को मिलते हैं। ड्यूल मीटर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसमें एक तरफ तो स्पीडोमीटर मिलता है, दूसरी तरफ आपको कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिलती हैं। और इसकी जो टॉप स्पीड इन्होंने शो की है वन से भी ज़्यादा की हुई है, लेकिन आगे जाकर मैं आपको बताऊँगा कि इसकी मैक्सिमम टॉप स्पीड कितनी है। मतलब यहाँ पर मैं थोड़ी सी ये कहूँगा कि यार अगर दूसरी तरफ आप लोग साथ फ्यूल गेज की ऑप्शन दे देते या थोड़ा सा डिजिटल पोर्शन कर देते तो एक एक एक्स्ट्रा लुक बन जानी थी इस बाइक की। तो खैर यूनाइटेड की जो की है वो भी थोड़ी सी जो क्वालिटी है मुझे इतनी कुछ खास नहीं लगी, पतली सी की बनाई हुई है। इसके अलावा फ्रेंड्स राइट ग्रिप की बात करें तो वहाँ पर आपको फ्रंट ब्रेक के अलावा कोई भी एक्स्ट्रा डिस्टर्बेंस बटन नहीं देखने के मिलता। इसके अलावा आप इसके हैंडल के सेंटर से इसकी जो स्क्रू क्वालिटी है वो आप देख सकते हैं, इसके जो हैंडल को कैसे फिक्स किया गया है, ये सारा कुछ आपको क्लोज करके इसीलिए दिखाता हूँ कि आप इसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह देख सकें। बाकी लेफ्ट ग्रिप में आपको high and low beam, headlight on off का ऑप्शन, इंडिकेटर और हॉर्न जैसे ऑप्शन मिलते हैं। उसके साथ साथ बात कर लेते हैं अब इसके टैंक की। आपको बताता चलूँ सेम वही 70 के डिज़ाइन का टैंक इसमें लगाया जाता है और इसकी जो क्वालिटी है, जो कलर क्वालिटी है, जो फिनिशिंग है वो आप गोल्डन पल्स इसमें देख रहे होंगे। ये बताती है कि इसकी जो कलर क्वालिटी है कदरे बेहतर है। और मैं एक बार फिर कह रहा हूँ कि मुझे जो इसकी यूनाइटेड वालों ने 2022 मॉडल launch किया था ना, उससे काफ़ी बेहतर क्वालिटी लगी मुझे इस हंड्रेड सीसी बाइक की। और इसके जो ग्राफिक्स हैं वो भी काफ़ी प्यारे बनाए गए। अगर 70 सीसी में भी कुछ मिलते जुलते ग्राफिक्स कर देते तो थोड़े बेहतर होने थे, लेकिन वहाँ पर इन्होंने नकल की Honda C D seventy twenty twenty two model की, जिसकी वजह से इन्होंने वो वो ग्राफिक्स लोगों को काफ़ी पसंद नहीं आई। यूनाइटेड plus के नाम से ये मॉडल है। इसके अलावा अगर इसके जो साइड कवर है उसके जो ग्राफिक्स हैं वो आप देखते हैं काफ़ी अच्छे प्यारे ग्राफिक्स इन्होंने बनाए हैं, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में जब भी कोई नया मॉडल launch होता है ना तो ज़्यादातर ध्यान उसके ग्राफिक्स पर दिया जाता है और ग्राफिक्स से ही आप पहचान सकते हैं कि यार ये 2022 मॉडल है। इसके अलावा एक और चीज़ आपको बता दूं कि जो साइड कवर के अलावा अगर देखा जाए, आगे देखें तो जो इसकी फेयरिंग है, यहाँ पर भी आपको कुछ स्टिकर्स देखने के लिए मिलते हैं। जैसा कि honda सी डी सेवेंटी की मैं बात करूँ तो यहाँ पर किसी भी किस्म के कोई स्टिकर्स वगैरह अवेलेबल नहीं थे। इन्होंने दोनों तरफ ये स्टिकर्स वगैरह दिए हैं और साथ ही साथ जो इसकी सीट की जो क्वालिटी है वो सॉफ्ट है, अच्छी है, मुझे बेहतर लग रही है इसकी जो क्वालिटी है। यूनाइटेड वालों की मुझे एक बात काफ़ी अच्छी लगती है कि वो अपने बाइक्स की जो प्राइजेज़ हैं काफ़ी रिजनेबल रखते हैं मार्केट को देखते हुए। तो एंड में हम बात करेंगे इनकी प्राइजेस के बारे में भी। उसके साथ साथ रेयर लाइट देख लें, ओल्ड मॉडल शेप एक आपको रेयर लाइट देखने मिलती है, इंडिकेटर्स वही फ्लेक्सिबल आपको यहाँ पर भी इंडिकेटर्स देखने के मिलते हैं और प्लास्टिक का रेयर मडगार्ड आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि थोड़ा सा मतलब ये इसका फ़ायदा यही है कि अगर कोई पीछे से आपको हिट भी करता है तो ये थोड़ा मतलब फ्लेक्स हो जाता है, मुड़ जाता है, लेकिन जल्दी टूटता नहीं है। रेयर टायर की जो ग्रिप्स वगैरह हैं वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम बात कर लेते हैं मेन इसके इंजन की। आपको बताता चलूँ इस बाइक में हमें जो इंजन मिल जाता है वो है hundred C C four stroke single cylinder O H C की टेक्नोलॉजी, यानी कि ओवरहेड कैमशाफ्ट की टेक्नोलॉजी यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलती है। ये एक एयर कूल्ड इंजन है। उसके साथ साथ इसमें आपको किसी भी किस्म का सेल्फ स्टार्ट नहीं मिलता। जो चीज़ मिसिंग मुझे लग रही है उस चीज़ के बारे में आपको भी मैं बताऊँगा कि अगर इस सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन भी दे दी जाती तो फैमिली के साथ जाते हुए अगर बाइक कहीं बंद होता है तो सेल्फ स्टार्ट से बंदा स्टार्ट कर लेता है। इसके बरक्स के किके मार मार के अगर आप स्टार्ट स्टार्ट करना है तो फिर फ़ायदा नहीं है। उसके साथ साथ जो इसका फ्रेम है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। जो डबल क्रेडल फ्रेम है, जो इसकी रगड़ाई है, जो वेल्डिंग है, वो आप देखते हैं क्वालिटी है। मैं लाइट चलाकर आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर जो है हंड्रेड सीसी में फिर यूनाइटेड ने थोड़ा सा बेहतर काम किया है, लेकिन अगर मैं सेवेंटी सीसी की बात करूँ तो उसमें मुझे इतनी कुछ ख़ास इनकी जो वेल्डिंग के जो पोर्शंस थे मुझे इतने ख़ास नहीं लगे थे, लेकिन यहाँ पर जो क्वालिटी है मुझे कदरे बेहतर लग रही है सेवेंटी से। प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि इस बाइक में दो मॉडल आते हैं। एक तो आपको मिलता है ये स्पोक्स रिम्स के साथ, जिसका मैं आपके सामने रिव्यू कर रहा हूँ भी, एक आपको इसमें मिलता है अलॉय रिम्स के साथ। तो दोनों की जो प्राइस का जो डिफरेंस है मैं लास्ट में आपको जाकर बताऊंगा कि इसकी क्या प्राइस है और अगर आप इसमें अलॉय रिम वाला परचेज़ करना चाहते हैं तो उसकी क्या प्राइस है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो आपको एग्जॉस्ट मिल रहा है वो आपको सिल्वर एग्जॉस्ट मिल रहा है, किसी भी किस्म की ब्लैक कोटिंग नहीं है, तो यहाँ पर आपने थोड़ी सी केयर करनी है। दूसरी साइड से आपको इंजन दिखाता चला जाता हूँ और बात कर लेते हैं मज़ीद इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में। आपको बताता चलूँ इस बाइक में जो पेट्रोल की जो कैपेसिटी है वो तकरीबन 8.5 लीटर तक आप पेट्रोल डाल सकते हैं। अगर कोई 9 लीटर तक पेट्रोल आपके बाइक में डाल देता है तो समझो कि वो पंप चोर है। उसके अलावा अगर शॉर्ट की बात कर लें तो मतलब शॉर्ट में इसकी जो एवरेज है वो कितनी है, तकरीबन thirty to thirty five kilometre per litre ये बाइक देने की सलाहियत रखता है। उसके साथ साथ अगर लॉन्ग की बात कर लें तो forty to forty five kilometre per litre ये बाइक देने की सलाहियत रखता है। और इसका जो कार्बोरेटर सिस्टम है वो भी ओल्ड वाला लगाया गया है, यानी कि ये जो कार्बोरेटर थे, ये आप जो ऑप्शन देख रहे हैं ये ओल्ड कार्बोरेटर्स में आती थी। अभी बटन वाला राउंड शेप कार्बोरेटर आ रहा है, वो अगर इसमें लगा देते, चेंजिंग कर देते तो इसकी फ्यूल एवरेज कदरे बेहतर हो सकती थी। इसके अलावा अगर इसकी हॉर्स पावर की बात करें तो six point nine B H P की हॉर्स पावर आपको मिलती है, जो कि पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये मिलती है। उसके साथ साथ अगर इसकी रियल डिस्प्लेसमेंट की बात कर लीजिए तो 97 क्यूबिक सेंटीमीटर की आपको इसकी रियल डिस्प्लेसमेंट मिलती है। उसके अब ये बाइक आप लोग कह रहे हो ना 97 क्यूबिक सेंटीमीटर, तो क्या ये 70 से आगे निकल जाएगा या फिर ये एक नॉर्मल वन टू फाइव के लेवल पर आ सकता है, यानी क्योंकि करीब करीब है सीसीज, नहीं ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ये एक हंड्रेड सीसी इंजन है और वो वन टू फाइव सीसी है, वो तो आपको तीसरे गियर या दूसरे गियर में ही आपसे आगे निकल जाएगा। और इसकी जो इनिशियल पिक है वो थोड़ी सी कम होती है और इसका जो फ्रेम बनाया गया है इसकी वजह से इसका वेट थोड़ा सा ज़्यादा है और उसके बनिस्बत ये बाइक भगाने वाला नहीं है, फैमिली यूज़ के लिए बाइक बनाया गया है जिसके इंजन में जो है वो टॉर्क की जो ऑप्शन है वो आपको ज़्यादा मिलती है, यानी कि 6.5 न्यूटन मीटर की आपको इस बाइक में टॉर्क मिलती है जो कि चार हज़ार पाँच सौ रुपये में मिलती है। और इसके साथ साथ आपको ड्यूअल स्टैंड की ऑप्शन मिलती है, चार गियर आपको मिल जाते हैं, गियर का सिस्टम वही है, चारों के चार गियर आगे लगते हैं और न्यूट्रल करने के आपको बैक पुश करना पड़ता है। बाइक की जो क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है बाइक की। अगर सस्पेंशन की बात कर लीजिए वो भी काफ़ी अच्छे हैं। उसके साथ साथ अगर इसके सस्पेंशन की ऑप्शन की बात कर लीजिए तो आप उसको हार्ड एंड सॉफ्ट कर सकते हैं और इसके अगर पेंट क्वालिटी की बात कर ली जाए तो वो भी मुझे काफ़ी बेहतर लग रही है। हर जगह पर जो फिनिशिंग है, जो क्वालिटी है, मुझे बेहतर लग रही है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है नीचे मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अभी हम बाइक की सैर करेंगे थोड़ी सी नीचे से और साथ ही साथ देखेंगे कि अगर बाइक की आउटर लुक अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी बाइक से अच्छी है, तो क्या अंदर से भी बाइक को नीचे से भी अगर देखा जाए तो क्या वो क्वालिटी भी हमें पसंद आती है या नहीं, इस चीज़ का हम जायज़ा लगाएंगे। कुछ वेल्डिंग पार्ट्स ऐसे हैं जहाँ पर मुझे कुछ नेगलिजेंस, मतलब कुछ अधूरी चीज़ें नज़र आई और कुछ ऐसा भी नज़र आया कि जहाँ पर ध्यान नहीं दिया गया, लेकिन ज़्यादातर पार्ट्स, ज़्यादातर इंजन की अगर क्वालिटी की बात की जाए, बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए, तो मुझे यूनाइटेड की जो ये बिल्ड क्वालिटी है मुझे काफ़ी पहले से बेहतर नज़र आ रही है। और यूनाइटेड मेरे ख्याल से इस पर काम कर रहा है कि लोगों को जो है बिल्ड क्वालिटी बेहतर दी जाए। और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि ये बाइक आपको कितनी टॉप स्पीड देता है। खुदारा फैमिली को बिठाकर इसकी टॉप स्पीड मत चेक कीजिएगा। ये जो आपको टॉप स्पीड बताई जाती है सिंगल पर्सन की बताई जाती है। इसमें आपको बताता चलूँ कि ये बाइक तकरीबन 90 टू 100 किलोमीटर पर आवर चलने की सलाहियत रखता है। फ्रंट सस्पेंशन की अगर बात कर ली जाए तो उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो आप देख सकते हैं, उसकी कितना फ्लेक्स हो रहा है और क्या चीज़ है क्या नहीं। और किसी भी किस्म की यहाँ पर मुझे आवाज़ सुनने के लिए नहीं मिली, जैसा कि सेवेंटी का जो बाइक था 2022 मॉडल, उसमें अगर मैं इतनी ज़ोर से फ्रंट सस्पेंशन को चेक करता था उसमें टक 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 की आवाज़ आती थी, लेकिन इस बाइक में मुझे किसी भी किस्म की कोई एक्स्ट्रा नॉइस, एक्स्ट्रा वॉइस या एक्स्ट्रा ऑयल लीकेज मुझे नज़र नहीं आया। अगर रेयर सस्पेंशन की बात कर लें तो वहाँ पर भी मैं आपको क्लोज़ करके दिखा देता हूँ कि जो इसके रेयर सस्पेंशन के जो स्प्रिंग है उनकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो कितनी है और इनको आप हार्ड एंड सॉफ्ट भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। अगर ज़्यादा बंदे बिठा कर चलाना है तो फिर इसको इसी ऑप्शन पर रहने दें जिस पर है। अगर आप दो बंदे या फैमिली मतलब सिर्फ टू पर्सनस हैं, आप हैं या आपकी वाइफ हैं या एक दो बच्चे हैं, तो थोड़ा सा सॉफ्ट कर लीजिए ताकि आपको जो जंपिंग वगैरह है वो ज़्यादा फील ना हो। तो फ्रेंड्स अभी हम बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया था इसमें दो मॉडल्स मिलते हैं, एक आपको ये वाला मिलता है जिसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ जो कि स्पोक्स रिम्स के साथ है, एक आपको इसमें अलॉय रिम वाला मॉडल भी आता है। यूनाइटेड ने काफ़ी अच्छा किया कि चलो अलॉय रिम्स तो आपको दे दिए हैं, लेकिन मुझे एक चीज़ की मिसिंग यहाँ पर ये नज़र आई कि यहाँ पर आपको सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन नहीं मिला, क्योंकि अगर आप किसी कहीं पर फैमिली के साथ जा रहे हैं, बाइक आपका बंद हो जाता है तो वहाँ पर फैमिली के साथ किक मारना मुझे थोड़ा सा आ, मतलब वो गलत फीलिंग्स आती हैं कि यार किक मार के स्टार्ट करना है, पीछे पूरी फैमिली हिल जाएगी, तो ये चीज़ अच्छी नहीं होती। सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन नेक्स्ट आने वाले मॉडल में मैं यूनाइटेड से ये कहूँगा कि नेक्स्ट आने वाले मॉडल में सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन दे दिया जाए। इसमें प्राइस की बात कर लेते हैं, इस मॉडल की जो प्राइस है वो है सिक्सटी फोर थाउजेंड यानी कि चौंसठ हज़ार रुपये। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसमें अगर आप अलॉय रिम वाला ऑप्शन लेते हैं तो उसकी जो आपको प्राइस मिलती है वो है बहत्तर हज़ार रुपये, सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़। जो डिफरेंस है आप खुद निकाल लीजिए, थोड़ा सा बहुत डिफरेंस है, इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो बस लास्ट में आपका होस्ट आपसे इजाज़त चाहेगा इस वक्त साथ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, I'm in love, I'm in love.